जब आप अपनी vocabulary में सुधार करने की कोशिश कर रहे हैं तो इसके लिए आपको बैट कर vocabulary याद करने की जरूरत भी नहीं ऐसा करने के लिए बहुत सारे मज़ेदार और किताबे पढ़ने vocabulary बढ़ाने का सबसे सटी गुपाय है क्योंकि इसके शब्द ही होते हैं ठीक है सबसे important है कि आपके अंदर सीखने की इच्छा होने चाहिए आप जब भी कोई नया word देखते हैं उसको अपनी copy में लिख ले और कोशिश करें कि उन नए शब्दों को आप अपने जीवन में regular use करें उन शब्दों को याद रख पानेंगे वरना भूल जाएंगे इसलिए आप regular उनको use किजिए शुरुआत में अगर हो सके तो बच्चों की English कितावे पढ़ें इसके बाद धीरे-धीरे अपने लेवल और पसंद की English कितावे पढ़ना शुरू करतें सबसे पहले तुम्हारा ध्यान किधर है वेर इस यूर अटेंशन सेकेंड वेर इस यूर अटेंशन कल किसने देखा है टुमॉरो नेवर कमस कल किसने देखा है टुमॉरो नेवर कमस थर्ड देखते हैं अब हम वा सिर्फ कहने के लिए दोस्त है वो सिर्फ कहने के लिए दोस्त है वो तुम्हें उल्लू बना रहा है आप भी रिपीट केजें एक वर्ड को तीन दिन बार रिपीट केजें और याद करने के लिए ठीक है अब नेक्स्ट वहां तुम्हारे अलावा कोई नहीं था यू बात कोई ज्यादा आगे मत बढ़ाउं Don't stretch the matter further. जनता की आवास को दवाने की कोशिश मत करू. Don't try to suppress the public voice. जनता की आवास को दवाने की कोशिश मत करू. Don't try to suppress the voice of people. Next देखते हैं हम. महनत कभी बेकार नहीं जाती. Hard work never goes in vain. Hard work never goes in vain. महनत का फल एक न एक दिन जरूर मिलता है. महनत का फल एक न एक दिन जरूर मिलती है. Hard work definitely pays off soon or later. यह सब तुम्हारी कर्टूत है. ज्यादा घुमा फिरा की बातें मत करू. Don't beat around the bush. Don't beat around the bush. कोई-कोई बश परता है तो बश नहीं बश. मेरा आज कुछ भी करने का मन नहीं कर रहा है. I don't feel like doing anything today. रातो रात कुछ भी नहीं होता. Nothing happens overnight. गल्ती हर किसी से होती है. Everyone makes mistake. Everyone makes mistake. मैं तुम्हें कभी माफ नहीं करूँगा. I will never forgive you. I will never forgive you. Thank you so much for watching.